साथियों, मैंने ब्रिगेड मैदान में कहा था कि बंगाल का बीजेपी पर कर्ज है बीजेपी जनसंग से निकली पार्टी है जनसंग के जनमदातार नाम की जनसंग जनमदातार नाम होचे शामा प्रशाद मुखर जी जनसंग के जनक इसी बंगाल के सपुत थे इसलिए अगर यहां सही अर्थ में कोई बंगाल की पार्टी है तो वो सिर्फ और सिर्फ बीजेपी है बीजेपी के डीएने में आशुतोष मुखर जी और डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी का आचार, विचार, व्यहवार और संसकार है इनी संसकारों को लेकर हम बंगाल के हर खेत्र को विकास की नई उच्याई पर पहुँचाना चाहते है हम सिर्फ बंगाल में कमल ही नहीं खिलाना चाहते हैं बलकि बंगाल के लोगों का भविश्य उच्वल बनाना चाहते हैं साथियों जहां जहां राज्यों में बीजेपी सरकारे हैं वहां केंद्रो और बीजेपी की राज्य सरकार मिलकर के डबल इंजिन की ताकत के साथ जनता जनादन की सेवा में लगे हुए है आप मुझे बताईए अगर कहीं कोई गाड़ी कोई बस कीचड में या गड़े में फसी हो अगर उसको बहार निकालना हो तो सारे पैसेंजर नीचे उतर करके एक दिसा में धक्का मारते हैं कि नहीं मारते हैं मारते हैं कि नहीं मारते हैं लेकिन आदे पैसेंजर आगे से पीछे की धखका मारे और आदे पैसेंजर पीछे से आगे धखका मारे तो कीचर से गाड़ी निकलेगी गड़े से गाड़ी निकलेगी सबको एकी दिशा में करना होगा ना बंगाल में भी दिल्ली की ताकत और बंगाल की ताकत दोनों इंजीन एक दिसा में लगेंगे तब जाकर के बंगाल ये बरबादी से बाहर ने कहलेगा हम सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के मंत्र के साथ काम कर रहे हैं लेकिन यहां पश्चिम मंगल में दीदी यह दीदी विकास की हर योजना के सामने दिवार बन करके खड़ी हो गई है आपने दीदी पे भरोसा किया लेकिन दीदी ने आपको दुरनिती दी आपके साथ विश्वाद गात किया किया कि नहीं किया विश्वास गात किया कि नहीं किया आपके सपनों को चूर चूर कर दिया कि नहीं कर दिया दस सान में बंगाल को बरवाद किया कि नहीं किया और अब देखो आप दीदी दोस ओंगी कोर की भाग कर रही है दोस ओंगी को अरे दीदी बंगाल के लोगों ने आपको दस साल सेवा का उसद दिया था लेकिन आपने उन्हें लूट मार से भरे दस साल दिये आपने उन्हें दस साल का प्रस्टाचार दिया आपने उन्हें दस साल का कुशासन दिया साथियों आप मुझे बताईए यहां केंदू पत्ता बेचने के लिए भी कट मनी देना पड़ता है या नहीं देना पड़ता है कट मनी देना पड़ता है या नहीं देना पड़ता है आदिवास्यों को भी देना पड़ता है और नहीं देना पड़ता है गरीब को भी देना पड़ता है और नहीं देना पड़ता है मज़ूर को भी देना पड़ता है और नहीं पड़ता है बंगाल में ये कटमनी का सिस्टेम बंद होना चाहिए और नहीं होना चाहिए ये बरबादी जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए साथियों आप मैंसे कुछ लोगों को साथ पता होगा कल रात को पचास पचपन मिनिट के लिए वाटसेप नाउन हो गया फेस्बुक डाउन हो गया इंस्ट्रागाम डाउन हो गया लोग अधीर हो गये चिंता में पड़ गये सब के मन में सवाल खड़े हो गये पचास पचपन मिनिट के लिए हुआ था लेकिन सब को जोरा था क्या हो गया लेकिन भाईयों बहनों दुनिया में तो पचास पचपन मिनिट ये सोशल मिडिया की कुछ चीजे डाउन हो गई यहां बंगाल में तो पचास पचपन साल से विकास ही डाउन हो गया है विश्वास ही डाउन हो गया है सपने ही डाउन हो गये है मैं आपकी अधिर्ता समझ सकता हूँ मैं आपकी अधिर्ता समझ सकता हूँ